मैं आज आपको बहुती पपुलर एक हेलमेट टोपिका डिजाइन लेकर आई हूँ यह मेरे बच्ची जब छोटी थी तब यह इसको मेट डिजाइन करी थी उस टाइम में भी यह कभी सारा दोस्त ने पर्शन किया था और उस टाइम में यह भाईरल भी हुआ था इसलिए मैं आज दिपानेटिंग चैनल में यह सुन्दर सा हेलमेट टोपिका डिजाइन शेयर कर रही हूँ अब भी तक नए हो तो पिलिज चैनल सस्क्राइब करें यह परसनायती वीडियो को लाइक कीजिए आई देखते हैं किस तरीके से बनानी है देखें सुरु में आपको सिलिप तरीके से बनाएंगे तो यह अहरारी तीन मन्च से छे मन्च एक बर्चा की बेबी के लिए आ जाता है पर यह टोपी में दागा डबल गर के ले रही हूँ इसलिए यह टोपी एक साल से तीन साल का बेबी के लिए परफेक्ट आ रहा है यहां से आपको सारी फंदे सीधी सी सीधी बिनने के बाद इसका दूसरे साइट से भी इसी तरीके से बनाएंगे सारी फंदे सीधी सीधी बिनते होए अब देखें इस तरीके से बिनने से दोनों साइट से सीधी सीधी बिनने से यह धारी वाला डिजाइन बनकर आता है अब देखिए धारी वाला डिजाइन ग आपको देखा रही हूँ हो यह देखे यह साड़ से एक्राइन के लिए सारी अविधly बनेगे में और बनना बहुतई इजी है और इजी तरीके से बन कर आता है बहुती कौम उलसे बन कर आता है ये टोपी अब सीधी साड़ से इस तरीके से बिनने के बाद इसका ब्याक साड़ से देखे ब्याक साड़ से फहस बंदा बिना बिना तागी पीछे एक फंदा सीधा बिनने हैं देखे इस तरीके से तागा आपनी ओर एक फणदा उल्टा एक फणदा सीधा इस तरीके से आपको बनानी है यह हमारा डिजाइन है यह ब्याक साइट से बिनने के बाद आप देखी इसका सीड़ी साइट से फ़स फंदा बिना बिना तागी पीछे सीधी में आपको सीधी बिनना है दागा आपनी और लेना है उल्टी वाला फंदा दागा आपनी और लेकते होए ये सीधी वाला फंदे को सीधी बिनने है मतलब दागा आपनी और है और इधर सीधी बिनने है जिसकी बज़र से इधर एक फंदे बढ़ जाता है तागा आपनी और अब देखें उल्टी फंदे बिना बिना सिधी फंदे दागा आपने और राकती होएं सिधी बिनने नहां मतलब एक फंदे आपको बढ़ाते होएं इसका उपर डेजाइन बनानी हैं बहुती ईजी डिजाइन है और इजी तरीके से ये डिजाइन बन कर आता हैं शिर्फ दो रोका डेजाइन है, बार-बार आपको इसी बात को repeat गरनी है, दागा आपने और उल्टी फंदे बीना मिना, सीधी फंदे, सीधी बीना है, इसी बात को शिरिफ आपको repeat गरनी है, सीधी साइट से इस तरीके से रिपीट गरनी के बाद अब देखे इसका बेहक साइड में फास फंदा बीना बीना अब देखे एक सीधी है और एक जाली वाला है देखे रहें इसको दो को आपको एक साथ बिनने नहीं देखे इस तरीके से धागा आपने और उल्टी फंदे आ बिनानी है अब देखे इस तरीके से बिनती हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ एक फंदा उल्टा ताके पीछे सीधी और जाली वाला फंदा सीधा बिनाई एक फंदा उल्टा फिर सीधी और एक जाली वाला सीधा तागा आपने और एक फंदा उल्टा अब देख तरीके से इसका उपर बिनते जाना है मैं एक बार बिनका देखाती हूं अब देखें फोस फंदा बिना बिना इस तरीके से तागे पीछे सीधी में आपको सीधी बिन देना है तागा आपने और अब देखें यह उल्टी वाला है इसको बिना बिना उतार देना है तागा आप इसी बात को आपको बारबार रिपीड करते लोगने यह इसके हैं और चीची सथाहर्त बासक पूरी करने के बाद अब इसका ब्याक साइच से देखा रही हूं यह 15 फ़ना ह JENN धागी पीछे सीधी फंदे में एक जाली भी आ रहा है इसको आपको एक साथ लेकर बिन देना है तो देखे इस तरीके से धागा आपने और एक फंदा उल्टा भी नहीं तागी पीछे सीधी और जाली वाला फंदे लेकर दो फंदे एक साथ इसी तरीके से आपको इसी बात को सिर्फ repeat गारनी है मतलब दोनों साइड से आपको इसी बात को repeat गारनी है यह सिर्फ दोरों का है CDR ulti side से दो side से बिनने से यह design बन कर आता है अब देखें मैं इसी तरीके से अब भी इसी तरीके से बनाईएगा और यह मैं थोड़ी बिनने के बार फिरे मैं आपको देखाती हूं कि इसका उपर किस तरीके से बिनने हैं दोनों side से इस तरीके से बिनने से यह सुंदर सा design बन कर आता है पर सीधी का design जाता आता है इसलिए बैक side से गिनकर देखा रही हूं एक दो तीन चर पांट तो देखें पांट दीजाइं इसमें बनकर आ रहा है अब इदेखें इंची टेप से नापकरवी मैं देखा रही ह इतनी आने के बाद इदर से आपको फंदे उठानी है अब देखें यह गांट वाला देख रहे हैं उपर का इस तरीके से गांट वाला उठाने है शिरिप आपको उठानी है उपर का एक सीधी से उठानी है और एक उल्टी से इस तरीके से फंदे उठाकर आपको बनानी है म तरीके से उठाने के बाद ये 2 हम एक साथ में connect गारनी है दोनों फंदे लेकर आपको बिनने हैं तोछ spur नआधर की फंदे के बाद ये 2-पर खरनेन के पूने के bringen हैं और दोनों साथ का 1 एक फंदे लेना है देखिए उपर का और नीचे का फंदे लेकर अब दिखिए मैं देखाने जारी हूँ ये आगे मैं आपको ये वाला लेना है और पीछे में ये पीछे का धागे से आपको लेना है और एक साथ बिनने ना है दो फंदे दो काएक इसी तरीके से इसी बात को रिपीट गरते हुए इसका ऊपर डिजाइन बनाते हुए बिनें मैं इसी बात को repeat गरते हैं इसका उपर बिंते आ रहे हूं आप भी इसी तरीके से बनाएएगा इसी बात को repeat गरते हैं बहुती सुन्दर यह helmet टोपी बनकर आता है आप चाहिए तो इसको monkey टोपी भी बोल सकते हैं और यह बढ़ने के बाद बहुती सुन्दर नजर आता है आपको फिर सारी फंदे सीदी सीदी बनानी है कि इसी तरह के से सारी इस पंदे शीदी सीदी बिंधि है बिनका लैट में आ रहे हूं विए को ऑब दिखें लश्याह狗 उनकर बपनानी है अब देखीं इसका डूसरी साइड शेमिए ईसी तरीके से यह धारी वाला- तीन दारी वाला डिजञ्ञ्ट में आ रही हूँ नहीं भनुन दोनों साइड आपको इसी briकें से दिजाइख maggie कि, यह सीदी सार्ड है सीदी सार्च देखे एप दो तीन 3 धारी का-डिजाइन इसमें में बना रही हुँ पर इतने बिननी के बाद जिस तरीके से वह दरी से हम onu बिर सी थारी-चीडिई लास्ट में आ रहे हूं तो देखे लास्ट वारा फंदा सीधा इस तरीके से आपको बनानी है अब देखे इसका ब्याक साइट से बिनते हैं फिर ब्याक साइट से फस फंदा बिना बिना यहां से देखे दागा पीछे लेकर जाना है एक फंदा सीधा बिनना है देखे इस तर केसे बिढ़िते में लाक मैं एक पंदा दागा आपने और एक पंदा उल्टा और लाम को बना लेना है तो ै अब देखे इसका दुस्रे साइड़ से बीनते हैं फिर दूसरी साइड मतलब इसकी सीद्र साइड में आपको डालनी है फंदा बिनहां में आपको सब्सक्राइन चैनल में ची दिधी देड़ा आपने और होने तरीके से निचे का डिजाइन बनाए थे उसी तरीके से इसका उपर भी बिनहें अब देखें इतनी में बीन चुकी हूं तो देखें इसका backside से मैं देखा रह रही हूं इसका ऊपर एक दो त purely टीन चार पाँट डिजाइन बन ला से पाँटको डीजाइन बनने के बाद इदर से आपको फंडे उठानी है जिस तरीके से आम नीचे में उठाये थे उसी तरीके से उठायनी है देखे इतनी बिनने के बाद ये गाठ वाला देख रहे हैं उपर का इसको आपको लेना है एक उल्टी फंदे से लेना है एक सीधी फंदे से लेना है तो देखे इसी तरीके से उपर में जितनी फंदे आता है फिर यह दो आपको एक आपस में Connect गरती होय अब Thunder फिर विं देना है अब देखिई एक उपरका और एक नीचे का लेना है और फिर बिंदेना है तो दिके projets बोलोर है इसी तरीके से इसी बात का repeat मिया करती है उपर का लेना है और पीछे का लेना है पीछे का आपको देखे इसमें ये दो डिजाइन बन चुका है ये डिजाइन है और ये दो बन चुका है एक और ये दो अब देखे इसी बात को इसका उपर रिपीट गरनी है अब तीन धारी वाला डिजाइन फिर ये एक डिजाइन इसी तरीके से इसका उपर बिनने है अब देखे ये तीन बन चुका है एक दो तिन इस तरीके से अब जितनी हम नीचे में ये डीजाइन बनाए थे धारी वाला इसका उपर भी उतनी बनानी है अब देखें यहां से बिनते हैं फस्वंदा बिना बिना तागी पीछे यहां से आपको फिर सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है देखें इस तरीके से बनाई एगा सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए बिना का लास्ट में आ रहे हूँ तो देखें लाश्ट का एक पंदी लिना है इसा तरीके से इस साड. अब देखें इस तरीके से दोनों जाठ से सीदी सीदी बिंती है बनानी है ये धारी वाला डीजाइन बनानी के लिए इसा तरीके से सीधी सीधी बींते हूए बनाईएगा इसका उपर मैं इसी तरीके से इसी बातको दी पिधगरते हुए इसका ऐसे दिजाइन 1,2,3,4 बनानी है मतलब नीचे में जितनी डिजाइन बनाया थे तारी वाला उतनी डिजाइन इसका उपर बिनने है इतनी बिनने के बाद इसका उपर आपको थोड़ी चेंज़ गर के बिनने है अब देखिए फास बंदा बिना बिना फिर यहां से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है सर्कुलर नेडल और डबल प्रिंटर नेडल का यूज़ गर सकते हैं पर मैं इसका उपर सिंपल नेडल से बनानी वाली हूँ और बात में सिलाइगर के इसका जुडाइगर हूँगी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा और ये बारा बारा फंदे में इसमें डार रही हूँ तो देखें बारा फंदे डालनी के बाद अब इसका दूसरी साइड से दूसरी साइड से देखें फरस फंदा सीधी बिनाई बेनने हैं तागा आपने और एक फंदा उल्टा बिनाई तागे पीछे एक फंदा सीधा इस तरीके से आपको बेनने हैं एक सीधी एक उल्टी बिनती होए अब देखें पूरी फंदे में इसी तरीके से बिनती होए मैं बिनाई का लास में आ रही हूँ एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा बिनती ह सब्सक्राइब इसी तोपी का दिजाइन है चैने छिबिश्ध कर दो बार बार आपको इसी बात को रिपीट गरनी है बहुत ही इजी टोपी का डिजाइन है आप भी जरूँ ट्राइग अब इस तरीके से जो हम डार रहे थे 12 भंदे उसमें भी आपको यह इसी डिजाइन को बनानी है उल्टी में आपको बिना-बिना उतार देना है सीधी में आपको उल्टी बिनना है सीधी फंदे में सीधी फंदे और जाली वाला फंदे लेकर सीधी बिना बिनना है इसी बात को आपको बार बार रिपीट गरनी है मतलब इसी तरीके से आपको दोनों साइड से बिनते होए बनानी है अब देखिए एक फंदा उल्टा तागे पिछ सीधी और जाली वाला फत्ना सीधा लाश का एक पंदे सीधी अब देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीद गरते हुए मैं इतनी बीन चुकी हूँ यह इसकी सीधी साइड है तो देखिए इसका बैक साइड से इसका उपर का डिजाइन गिनते हैं तो देखिए एक दो त इन चार डिजाइन इसमें डार रही हूँ चार डिजाइन डालने के बाद फस्वंदा बिना मिना दो फंदे एक साथ सीधी और उल्टी दो फंदे बिन देना है आपको सीधी और उल्टी दो फंदे दो का एक सीधी और उल्टी दो फंदे दो का एक सीधी और उल्टी दो फ सद्लिकाद रही सद तरेके से इतनी बनानी हैं अब देचे इस기 who सरी संदी बिननने हैं मतलब सी्दि साथ से सीधी और उल्टी साथ कर इतनी बना कर तकी हो इसी तरीके से इतनी बिननने हैं यह गिनकर देखा नневने के बाद यह नीशे का डिजाइन इसका उपर डालनी यह डिजाइन डालने के लिए देखिए फोस फंदा बिना बिना इस तरीके से तागा आपने और एक फंदा बिना बिना देख रहे हैं इस तरीके से एक फंदे सीधी बिनाई तागा आपने और एक फंदा बिना बिना एक फंदा सीधी बिनाई इसी तरीके से इसका उपर बिन सब्सक्राइब को रिपीट गरते हुए यह डिजाइन बनाते आ रहे हैं यह श्रीप दोरों का डिजाइन है आपको बार बार इसी बात को रिपीट गरते हुए बिनने हैं एक फंदा उल्टा बिनाए तागे पीछे दो फंदे एक साथ लाश्क का एक फंदा उल्टा अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट गरते हुए इसका उपर बिनती हो आप भी इसी तरीके से बनाएगा इसी बात को रिपीट गरते हुए अब देखिए यह ब्याक सार्च से 3CD का डिजाइन और सीधी सीफ़ इस तरीके से डिजाइन बनाने बाद इसके उपर फिर गटाती होई बिनना है दो फंदे दो काएक सीदी बने मां बनाना हो दो हको इसी तरीके से दूसरी साइट फॉस फंदा बिना बिना यहां से फिर आपको सारी फंदे उल्टी बिना बिना है तो देखे इस तरीके से बनाईएगा सारी फंदे उल्टी बिना बिनती है मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ अब देखिए इसकी सीधी सैट से इसका उपर घटाई गारनी है दो फंदे दो का एक इस तरीके से फिर एक फंदा सीधा फिर दो फंदे दो का एक फिर एक फंदा सीधा इसी तरीके से इसका उपर बिनना है अब देखे इस तरीके से बिनते हुए मैं बिनाई का लाश में आ रहे हो दो फंदे एक साथ फिर एक फंदा सीधा लाश का एक फंदे सीधी तो देखे इस तरीके से बनानी है अब देखे इसका ब्याक साइट से फिर फास फंदा बिना बिना ये साइट से आपको सारी फंदे उल्टी बिना बिना बेंदना है अब देखे इसी तरीके से सारी फंदे उल्टी बिना बिनते हैं लाश में आ रहे हूँ फिर इसका दूसरी साइट फंदा बिना बिना अब देखे ये कटाई का है कटाई का आगे का फंदे लेकर दो फंदे दोकाई देखे ये कटाई का है साफ साफ नदर आ रहा है कटाई का अब देखे इसका उपर इस तरीके से इतनी बिनने के बाद अब इसका उपर का कर अपको कट गार लेना पको फंदे इस तरीके से बिनेगा और खीशना इस दागी को अब फिर देखे दो बन्य नहां और ये 5-9G2 बैना है फिर भीट कि अब Six लेना है अब दीखे लाश में एक फंद है इसको भी आपको दॉच्य अबいきसद है तो देखे इस तरीके से आपको फंदे बन कर नी है इस तरीके से विदने यह जो है डिजाइन बनकर आता है और इसको हम बात में यह सी धागे से इधर तक सिल लेंगे अब देखे इस तरीके से यह हिस्सा बिनने के बाद अब इसी तरीके से इसका नीचे का फंदे उठाएनी है देखे जो हम फंदे डार रहे थे उसी का यह धागा है यह लेकर आपक बड़ा साइज का बना रहे हैं 65-70 टालकर तो आप इसी तरीके से जितनी सुरू में फंदे डार रहे हैं उतनी आपको इस तरीके से पर्टेक चेन में 1 एक बार फंदे उठाती होई बना हैं अब देखे इसका उपर में 60 फंदे उठा रही हूँ अब देखे ये 60 फंदे उठाने के बाद जिस तरीके से हम नीचे में कान का हिसा बनाये थे उसी तरीके से इधर भी बनाया नहीं है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और ये बारा नहीं देखे जिस तरीके से इधर साइड हम बारा फंदे डाल रहे थे उसी तरीके से इधर बारा फंदे डालनी है बारा फंदे डालनी के बाद यहां से हम बिनेंगे फर्स फंदा सीधी बिनाए तिके इस तरीके से दागा आपनी और एक फंदा उल्टा बिनाए ताकि पीछे एक फंदा सीधा दागा आपनी और एक फंदा उल्टा बिनाए ताकि पीछे एक फंदा सीधा इसी तरीके से इ इस्सी बात को हरी पिटगॉरते हुआ है ति कि में इसी स्थर प sprpect में आ रहे हैं ये कह फंदा बीना एक फंदा सीधा दिन आरा लास के ऐसी इस तरीके से बनाई येगा या अब देखी इसका अरिब से riding गलाउ यह इसका ब्याक साड है और यह सीडी साड में यह डीजाइन बनकर आता है तागा आपने और अब देखिए यह सीडी फंद है इसलिए एक साथ भी नहीं है ताकि पीछे सीडी फंद है यह साथ लाश का एक फंदा उल्टा इस तरीके से बनाईएगा अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट गरनी है यह मैं दोनों साथ बना चुकी हूँ कान के लिए हिस्सा अब इतनी बनाने के बाद इसका उपर थोड़ी अलग से आपको बिनाई बिनने है अब देखिए यह जो है यहां से यहां तक आपको सीलना है यह वाला हिस्सा सीलने के लिए आपको इसको पलटनी है ब्याक साथ मे है अब देखिए सीला किस तरीके से गरनी है दोनों साइड का देख रहे हैं यह चेन वाला हिस्सा लेना है देखिए इस तरीके से दोनों साइड का चेन वाला हिस्सा लेकर सीलना है मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट गरते है इसका उपर सीलती हूँ आप भी इसी तर तो देखें इस तरीके से बनने के बाद कुरुषे से लग गरिएगा जितनी भी आपका पास ओष्टे धागा है इसी तरीके से कुरुषे से लग गरनी है ताकि बिना फिनिसिंग और मजबुद बने अब देखें मैं थोड़ी लग गरनी के बाद ये धागा में कटगरती हूं जितनी भी ओष्टे धागा है ये आपको कटगर लेना है और ये साइड का बन चुका है इधर साइड का भी इसी तरीके से ये वाला हिस्सक ऍुएanten गया है जिस तरीके से दूसरी साइड का हम शिल चुम लेना है तक के साव हिस्ता से सीलनेके बाद जो तरह सो आपको अब तारीके से पर लकरने के बाद दिखिए और का इदर उपर का दिख रहे हैं फंदे आपको उठानी है तो दिखें इसका उपर फंदे इंटानी के लिए शुर्व में आपको उपर का फंदे इस तरीके से लेना है फिर नीजिका फंदे लेना है मतलब एक छेन में आपको दो फंदे उठायानी तरीके से या तक आपको पर्तेक छेन में दो दो बार फंद Futendee उठायनी है एक front side से एकcedeας से इसी तरीके से एक छेन में दो फंदे उठाते होई बेनना है फिर देखिएं एक फ्रंट साइड ऐ एक ब्याक सैड से हैं इसी तरीके से दूसरी चे डिसे हैं में एक फ्रंट साइड से और यह और एक ब्याक साइड से अब दिखिए इस तरीके से इधर हम कितनी फंदे उठा रहे हैं गिनका दिखाती हूँ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अब दिखिए ये डिजाइन है डिजाइन का दाया और बाया में आपको एक एक फंदे उठाएनी है और बीस चेंटर में एक इस तरीके से आपको फंदे उठाएनी है तो दिखिए इधर साथ एक उठाएनी है अब दिखिए ये डिजाइन का बीस चेंटर का चेंट से एक फंदे उठाएनी है फरन अरब्या का दुनों चेंट लेकर अब दिखिए इधर फिर आपको एक फंदे उठाएनी है मतलब देखे यह Design है, Design का दाया, अर्बायें में आपको एक एक फंदे उठानी है, जिस तरह से इधर हम एक में दो उठाइने थे, उसी तरह से इधर और वी सेंटर में उठानी है, एक चेन में दो दो बार अब देखे मैं इसी तरीके से यहां से फंदे उठाती हूँ उपर से एक और नीज़े से एक फंदे उठाती हुए अब देखे यहां से हम टोटल पॉइंट इस फंदे उठाएंगे दिखे डीजाइन का धाया और बाया अरवं दिजाइन में आम एक में से एक बार उठाएंगे बाके में हम एक में से दो दो बार उठाएंगे तर अब देखे 25 फंदे होने के बात यहां से आपको फिर सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है देखेत इस तरीके से बनाईएगा सारी फंदे सीधी सीधी बिंती हुए सीधी साइट से भी इसी तरीके से सीधी सीधी बनानी है और ब्याक साइट से भी इसी तरीके से सीधी सीधी बिनती है बनानी है अब देखें यह धागा ना गिरे इसलिए इसका उपर में एक दो बार नट लगा रही हूँ अब भी इसी तरीके से इसका उपर नट लगाकर बिनियेगा और बात में कुरिशे से लग दरियेगा अब देखें यहां से फिर आपको सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है अब देखें मैं इसी तरीके से इसका उपर दोनों साइड से सीधी सीधी बिनती हुए ये धारी का डिजाइन बनाती हूँ अब देखे एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ धारी का डिजाइन बना रही हूँ ये फोल्लों गरने के लिए है अब देखे इतनी बिनने के बाद फस्वंदा बिना बिना तागे पीछे एक फंदे बिनने है और पीछे का फंदे इसी का उपर से गिरा देना है फिर देखे एक फंदे बिनने है और पीछे का फंदे इसी का उपर से गिरा देना है इस तरीके से इसका उपर का फंदे बंद गरने है अब देखे मैं इसी तरीके से इसका उपर का फंद बंदे करते हुए लाश में आ रही हूँ एक फंदे बिनने है पीछे का फंदे इसका उपर से गिरा देना है तो देखे इस तरीके से इसका उपर का फंदे बंगानी है थोड़ी खिसना है और धागा लग लेना है इधर साइड आम बात में बटन लगाएंगे अब देखे इसका नीचे का से दागा लगाएंगे देखे इस तरीके से दागा लगानी है अब देखे यह उल्टी फंदे से एक फंदा उठानी है और शीरी फंदे से एक फंदे उठानी है उठानी आपको उपर का दिख रहे हैं दागा है इसी दागे से आपको फंदे उठानी है यह कान का साइड में आपको जिस तरीके से एक साइड में उठाये थे फंदे उसी तरीके से उठानी है, मतलब पर्तेक चेन में एक एक बार फंदे उठाती हुए, फंद्र फंदे उठानी है दोनों कान में, अब देखें इधर साइड और इधर साइड हम 25-35 फंदे उठाएंगे, इसमें टोटल लास्त में रहा है। इसको आपको शीधी बिनना है। ताइट गर्नी है, यह हम बात में लगरूगे कुरिशे से, यह ना गिरे, इसलिए इस तरीके से लगानी है, अब देखे इसे तरीके से इसी बात कोisol करते हुआ है, इस इसा को रिपीट करते ुए है, इसका ओपर विपन्न है, मतलब देखे, फौस्स पंदा, हैं बनाते हुए बिन्न है आप देखें यहां से यहां तक में इसी बात को रिपीट करते हुए बिनते है और रही हूं काण का हिस्से आपको 9 10 11 11 13 14 15 फंदे इस तरीके से बेन लेना है आप देखें यहाँ से फिर गर्दन के लिए फंदे बेन ने हैं अब देखे दो फंदे बिनने के बाद पिछे का फंदे इसी का उपर से गिरा देना है बिनना आपको उल्टी को उल्टी बिनने ना है फिर पिछे का फंदे इसी का उपर से गिरा देना है और फिर सीधी को आपको सीधी बिनने ना है पिछे का फंदे इसी का उपर से गिरा द देना है इस तरीके से इसका उपर का फंदे बंद गार नहीं चुकी हैं आपको फिर डोरी बनाया ने हैं अब देखें इस तरीके से इस सी बात को रिपीट करते हुए थोड़ी लंबा इसका बींती हूँ फिर आपको देखाती हूँ कि इसका उपर किस तरीके से बनानी है तो देखे इसी तरीके से इसी बातकुरी पिरगते दोनों साइट का डोरी बनानी है तो देखे यह एक साइट का मैं इतनी बनाया चुकी हूँ यहां से यहां तक का इतनी बनानी के बाद मैं इसका उपर का फंदे बंद कर रही हूँ तो देखे फंदा बिना बिना एक फंदे बिनने है और यह फंदे इसका उपर से गिरा देना है फिर दागा आपने उल्टी फंदे उल्टी बिनने है पिछे का फंदे इसे का उपर से गिरा देना है अब दिखे, एक फंदे बिईने है, और पीछे का फंदे गिरा देना है, इस तरीके से आपको फंदे बंढ़ाने है, थोड़ी खिषना है, ऐसको खिषने के बाद ये धागा आगा आइंगे, इस साइड में हम बटन लगाएंगे, अर दूसरी साइड में हम बटन केलिए वोल बनाएंगे यहलमेट टोपी की तरह बनाएंगे देखें इसका उपर दागा लगाएंगे दागा लगाएंगे के बाद अब देखिए यह जो दागा है यह इस तर विखन में लेकर जाना के बाद इसका उपर बटन के लिए होल बनानी है यह जो डोरी है इससे थोड़ा छोटा बनाने के बाद इसका उपर आपको बटन के लिए होल डालनी है मतलग इसमें हम बटन लगाएंगे और इसमें हम बटन होल बनाएंगे बटन होल आपको इभी तरीके से बना सकते हैं साथ फंदे आपको बिनने हैं, देखिए, एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ फंदे बिनने के बाद, अब देखिए, तागा आपनी और लेना है, इस तरीके से, और ये सीधी और उल्टी फंदे को आपको एक साथ बना देना है, तो देखिए, इस तरीके से जाल लुँड के लिए होल बनानी आप चाये तो किसी भी तरीके से बटन के लिए फॉल बनाा सकती है अब दिखे इस तरीके से बटन बर डालने के बाद अब इसका दुसरी सैड़ से बिनते हैं दुसरी सैड़ से फस बन sure में ताकि पीछे सीधी में आपको सीधी बिनने नहां अब देखे दागा आपने एक फंदा उल्टा इसी तरीके से इसी बात को रिपिट गते बिनने हैं अब देखे यह जाली है जाली में आपको सीधी बिनने नहां तागा आपने उल्टी में फिर उल्टी बिनने नहां इसी तर बन्दः नेखे हैं इसे तरीके से पार अबूत। बढ़ना ना है जो बनीके अपर नब एक तरीकन यह दागा कहा अंब इस तरीके हैं को जीनिती आज़ाइंगे तो दिखे इस तरीके से ये टोपी में कई बार बना चुकी हूं पाइने के बाद बहुत ही सुन्दर नजर आता इसलिए मैं आपसे शेयर गर रही हूं जब मेरे बेटी छोटी थी तब ये टोपी का में डिजाइन गरा रही थी उस टाइम में ये काफी सारा दोस्त ने नफर डीए ये देखें ऊपर साइडब में इस तरीके से बटन लगाने के बाद इसका नीचे का गर्दन का हिससे में आपको लगानी है अगर आपको को में आ हिलमेट टोपी